Good morning everyone, my name is Rahul. I welcome you in your teaching warrior family. Seven M पर मैं आपको देता हूँ एक हिंदी का प्रैक्टिस सेट। तो आज हम जो है D S S B D triple S B का प्रैक्टिस सेट करेंगे, कुछ क्वेश्चन करेंगे। और आज से एक नई खुशखबरी है, pedagogy all subject, pedagogy all subject में इसी वीडियो में आखिरी में कुछ क्वेश्चन कराया करूँ जिसमें सारे सब्जेक्टों की, पाँच सब्जेक्ट होते हैं आपके Ctet में, सबकी मिक्स कुछ क्वेश्चंस लाया हूँ। तो वो प्लीज़ आज देख लेना, वो बता देना कैसा लगा, अच्छा लगा तो कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो आपकी मर्जी। पहला क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। अव्यय अर्थात जिनका व्यय नहीं होता, अव्यय अर्थात जिनका व्यय नहीं होता उन्हें क्या कहते हैं? मैंने हज़ार बार बताया हुआ। अव्यय को और क्या कहा जाता है? अविकारी कहा जाता है। कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं, बताया है ना, देख लो वही क्वेश्चन आ रहा है, आ रहा है ना। आप लोग कहते हो कि सर पेपर में आएगा नहीं आएगा, आ रहा है यही। अग्नि का समानार्थी क्या है? मैंने आपको बताया था कि कुछ मत याद हो पाए ना तो भी ये दो चीज़ याद कर लो, अनिल और अनल। नल से क्या करते हो आप? पानी निकाल के आग पे डाल दोगे तो आग बुझ जाएगी, तो अनल क्या है? अग्नि का पर्यायवाची है। मगर जो अनिल है ना, अनिल मान लो लड़का, लड़का क्या भागता है? हवा से तेज, तो अनिल क्या है? हवा का पर्यायवाची है, ठीक है। तो अग्नि का समानार्थी क्या नहीं है? तो इसमें अनिल नहीं है, ठीक। और अग्नि को क्या मानते हैं? अग्नि को साक्षी मानकर मैं कसम खाता हूँ, ऐसे कहते हैं ना, तो वो अग्नि क्या होती है? पावक होती है, बहुत पवित्र होती है अग्नि, ठीक है। तो आग और पावक तो है और अनिल नहीं है, क्योंकि अनिल क्या है? हवा का पर्यायवाची है, ठीक है। जिस वाक्य से आश्चर्य का बोध होता है, आश्चर्य से किसका बोध होता है बताओ? विस्मयादिबोधक में ही तो होता है आश्चर्य का बोध, हो गया, बताया हुआ ये भी। जिज्ञासा का वर्ण विच्छेद करो। अब देखो इसमें जो जानने वाली बात है ना वो ये है, ज्ञा, ज्ञा किससे मिलकर बना होता है? जब मैंने कई बार आपको बता दिया है, ये इस तरीके से और ये इस तरीके से ऐसे मिलकर बना होता है। अगर ये चीज़ अगर आपको याद है कि इसको कैसे, संयुक्त व्यंजन को कैसे हम खोलेंगे तो आप कर लोगे। अब देखो जाए पहले, पहले तो जा आएगा, ठीक है, और जब ये ई की मात्रा है ना तो जा और ई, ठीक है, ये आएंगे, ये पहला वाला तो हट गया। अब ज्ञा, ज्ञा कैसे लिखोगे? पहले तो आ आएगा नहीं, पहले क्या आएगा? जा आएगा और अइया आएगा और बड़ा आएगा, तो बी इसका सही हो जाएगा। जूता का बहुवचन क्या होगा? जूते। जूता का क्या हो जाएगा? जूते। मुझे जूता खरीदना है, मुझे जूते खरीदने हैं, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा आपका कि इसमें से कौन सा कालवाचक क्रिया विशेषण, काल बताना है। क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? चार, स्थान, काल, रीत, परिमाण। अब काल क्या होता है? आज, कल, परसों, ये होते हैं काल, ठीक है। अब कवि का बहुवचन क्या होगा? ये मेरा कल मेरे से भी गलत हो गया था, तो कवि का बहुवचन होता है कवि गण, कवि गण होता है। कवि को बुलाओ और कवि गणों को बुलाओ, इस तरीके कवि गण को बुलाओ, ठीक।
नेक्स्ट है विभत्स रस का स्थायी भाव। विभत्स का क्या होगा? विभत्स का हो जाएगा जुगुप्सा, ये भी बताया हुआ मैंने। राधिका स्कूल से घर आई, मैंने आपको बताया था ना, जब किसी चीज़ से मिलान हो रहा होता है, स्कूल से घर आई, जुड़ रहा है ना, स्कूल से घर आ रहे हैं ना, तो क्या होगा यहाँ पे? यहाँ हो जाएगा आपका करण कारक। ठीक है, सारे बताए हुए क्वेश्चन हैं। देखो पूर्वकालिक क्रिया, मैंने बताया था कि एक क्रिया खत्म होने के बाद दूसरी स्टार्ट हो जाती है, तो पूर्वकालिक क्रिया कौन सी है? बाज, बाजार से आकर वह खाना पकाएगी, पहले बाजार से आएगी फिर खाना पकाएगी, तो पूर्वकालिक ए है, उपयुक्त सभी नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट है यह कलम लक्ष्मी की है। अब काकी के किस में आता है? काकी के आपका किस में आता है? तो ये काकी के जो आपका आता है वो आता है संबंध में। संबंध कारक में क्या होता है? का की के। कारक चिन्ह आपके कितने होते हैं? आठ। और जो आप तत्पुरुष समास में यूज करते हो वो करते हो आप कितने? छः। ठीक है, तो इस तरीके से दोनों चीज़ों को याद रखेंगे। तो इसमें क्या हो जाएगा? यह कलम लक्ष्मी की है तो संबोधन का, संबंध कारक आएगा, सॉरी संबोधन नहीं आएगा, संबंध आएगा, बी आएगा इसका। संबंध में आता है ना काकी के, संबोधन में तो हे राम हो बरे आता है। ठीक है, और संबोधन को तो हम यूज करते भी नहीं है। ठीक, जो मैंने छुड़वा दी ना वो करता और संबोधन छुड़वा देता हूँ। अब ये देखो, इसमें से पर्यायवाची शब्द युग्मों में से कौन सा सही नहीं है, सही नहीं बताना है। अब देखो मेरे को याद नहीं आता, मगर मुझे ये पता था जो बाजी होता है ना, ये मैंने कई बार बताया, ये याद कर लो, बाजी जो होता है ना वो घोड़े पे लगाते हैं, घोड़े पे ही तो लगाई जाती है बाजी। आप देखते होगे कि घोड़े पे पैसे लगाए जाते हैं, घोड़ा दौड़ता है, जो जीत जाता है उसको पैसे मिल जाते हैं। तो सिंह का नहीं होता, सिंह का तो शार्दूल होता है। ठीक है, और बसमती का धरती होता है, ये मरीच का किरण होता है, बहन का आग होता है। ठीक, तो ये तो हो जाएंगे और ये इसका बी नहीं होगा। तो इसी के साथ कुछ क्वेश्चन आज हमने कर लिए, ऐसे ही धीमे धीमे करते जाएंगे। चलो कुछ और करा देता हूँ। सरल वाक्य को पहचानना है, इसमें से सरल वाक्य को पहचानना है। उसके आने का समय निश्चित नहीं है, ये क्या सरल है। अब इसमें देखो की आ रहा है बीच में, ये क्या हो जाएगा? मिश्र वाक्य हो जाएगा। वह घर पर मिलेगा तो, ऐसा होगा तो मैं वैसा करूंगा, तो ये भी कौन सा हो गया? ये भी मिश्र वाक्य हो गया। तो ये हट गए तीनों, ए सही हो गया। गागर में सागर भरना, थोड़े में बहुत कहना, घोड़े बेचकर सोना, निश्चिंत सोना, जो पढ़ेगा वह उत्तीर्ण होगा। तो ये क्या हो रहा है? ये हो रहा है जो पढ़ेगा वह उत्तीर्ण होगा। चलो ये वाला आप बताओगे, ये होमवर्क है आपका एक सौ चौंतीस, वन थर्टी फोर आपका होमवर्क है, आप बताना कि क्या होगा, जो पढ़ेगा वह उत्तीर्ण होगा में क्या होगा। नाव में नदी है, इसमें क्या गलत है? इसमें गलत ये नाव में नदी नहीं होती, नदी में नाव होती है, तो क्रम गलत है इसका, तो बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, इसमें से कौन सा जातिवाचक संज्ञा है? जातिवाचक संज्ञा बताना है। देखो ऐश्वर्य क्या होता है? भाव होता है, वीरता भाव होता है, ममता भाव होता है। ममता कैसे बना है? सर्वनाम से बना है, मम, मम से बनता है, ठीक है। बंधु क्या होता है? यही नहीं पता था मुझे, ये लगा दिया, यही मेरा सही हो गया था। बंधु क्या हो गया? जाति हो गई। चेहरे की हवाइयाँ उड़ना, चेहरे की हवाइयाँ उड़ने का मतलब क्या होता है? डर जाना, ठीक है। कान भरना, चुगली करना, अक्ल का अंधा मूर्ख, दांत खट्टे करना, हराना, ठीक है। अब अपने आप देख लेना इसे। अभिधन ईष्ट क्या हो जाएगा? अभिधन ईष्ट, इस चीज को याद रखना, इष्ट ऐसे लिखा जाता है, ईष्ट नहीं लिखा जाएगा, ये ईष्ट गलत होता है, इष्ट होता है शब्द, ठीक है। तो ए हो जाएगा इसका। बेखटक, बेखटक, तो बे क्या हो जाएगा इसमें? उपसर्ग हो गया, बिना खटके, तो अव्ययीभाव हो जाएगा बी। अव्ययीभाव क्या होता है? जिसमें द्विरुक्ति हो जाए शब्दों में तो अव्ययीभाव हो जाएगा, पुनरावृत्ति हो जाए तो अव्ययीभाव हो जाएगा, मगर बहुवचन नहीं बनेगा, इस चीज़ को याद रखना। कभी भी अव्ययीभाव समास का बहुवचन नहीं बनता। और समास आपके कितने प्रकार के होते हैं? पदों की प्रधानता के आधार पर चार, और वैसे हिंदी में हम कितने मानते हैं? छः। वार्षिक धन उत्सव, तो ये क्या हो जाएगा? वार्षिकोत्सव। देखो इसमें डबल मात्रा है तो नहीं आएगी, अब वर्षिको कर दिया इसमें वार्षिको आएगा, ठीक है, तो बीस का सही हो जाएगा। तो देखो आप लोगों को अगर ये सही लग रहा है, आपको समझ में आ रहा है ना। अब देखो ये इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं पेपर में, डीएसएसबी वगैरह में, इसी की तैयारी करोगे आप, टीचर की तैयारी कर रहे हो तो। तो ये वाला जो आप क्वेश्चन बता देना 134 मैंने आप लोगों के लिए छोड़ा था, और अब pedagogy स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो जी आपका पहला pedagogy का क्वेश्चन है, प्रेरणा, क्रियाकलाप और समायोजन गणित शिक्षण के किस पक्ष से संबंधित है, ठीक है। क्या कह रहा है? क्रियाकलाप, क्रियाकलाप कैसे होंगे? क्रियात्मक पक्ष से होंगे, ऐसे याद कर लो। क्रियाकलाप कैसे होते हैं? क्रियात्मक से होते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थी में रुचियों, संवेगों और मनोवृत्तियों का विकास करने के लिए रुचि का करना है, संवेगों का करना है, तो किस चीज़ पे आप ध्यान दोगे? आप दो किस पे? भावात्मक पक्ष पे, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। गणित की अच्छी, और मैं बताऊं कैसे भी, संवेग कहाँ आते हैं? संवेग आते हैं भाव के साथ जोड़ते हैं, ठीक है, ऐसे याद रखना। नेक्स्ट है, गणित की अच्छी पुस्तक का चयन करते समय हमें किस बात का ध्यान रखना चाहिए? मैथ की अच्छी बुक हमें चयन करना है तो हम क्या किस बात का ध्यान रखें? पर्याप्त मात्रा में उदाहरण एवं प्रश्नावली के प्रश्न हो, उदाहरण ज़्यादा हो प्रश्न कम, उदाहरण कम प्रश्न ज़्यादा, ये तो सब गलत है ना। सारे प्रश्न हल्की हो, सारे हल्की होंगे तो तुम क्या करोगे या बच्चा क्या करेगा, ठीक है। गणित विषय का पाठ्यक्रम में महत्व है क्योंकि गणित क्या करता है? गणित को तार्किक बनाता है। एक ये क्वेश्चन बहुत आता है, गणित की प्रकृति कैसी है? तो तार्किक है, हमेशा लिख के आना, तार्किक है, बहुत बार पूछा गया। व्यवहारिक है, तुम डेली लाइफ में यूज करते हो ना कि दो किलो सेब दे दो इतने के हैं तो अच्छा पचास रुपये किलो सेब चल रहे हैं तो सौ रुपये हो गए, यूज किया ना व्यवहार में। विज्ञान के विषयों में सहायक है, विज्ञान में भी गणित का बहुत यूज होता है, ठीक है। जैसे आप जब स्पेस वगैरह की बात करते हो तो उसमें ज्योमेट्री वगैरह के साथ पूरा यूज होता है, तो इसमें से सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विकासात्मक मनोविज्ञान में जीवन का अध्ययन कहाँ से? अब देखो आप लोग ऐसे क्वेश्चन को देखते ही क्या करोगे, गर्भकाल से करके आगे बढ़ जाओगे। मगर ये पता है क्या पूछ रहा है, विकासात्मक, विकास कब से स्टार्ट होता है? तो विकासात्मक अगर आपसे पूछे तो वो जन्म से लगाना। केवल पूछे आपसे ये विकासात्मक हटा दे, केवल पूछे मनोविज्ञान में जीवन का अध्ययन कहाँ से होता है तो गर्भकाल से होता है। अगर विकासात्मक पूछे तो जन्म से होता है। और लोग हो जाते हैं कंफ्यूज और फिर बताते नहीं वो इस चीज़ों। शिक्षा मनोविज्ञान क्या है? शिक्षा मनोविज्ञान मानक विज्ञान होता है, ठीक है। और कहीं कहीं पे आपने विशुद्ध विज्ञान भी पढ़ा हो तो विशुद्ध विज्ञान ना केवल मनोविज्ञान लिख के आए कि मनोविज्ञान है तो वो विशुद्ध विज्ञान होता है। अभी ये शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में पूछ रहा है। देखो हम मनोविज्ञान पढ़ते हैं, बाल मनोविज्ञान पढ़ते हैं, शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ते हैं, ये अलग अलग चीज़ें हैं, इन चीज़ों को समझो पहले, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रारंभ में आत्मा का प्रयोग किस किस शास्त्र में किया? प्रारंभ में क्या था ये? साइकोलॉजी किससे निकली? दर्शन शास्त्र से निकली है, ठीक है। और कब अलग हुई है? 1900 में अलग हुई है, ऐसे मानते हैं। 1900 से आपका शिक्षा मनोविज्ञान स्टार्ट हुआ है, ठीक। तो दर्शन शास्त्र से है, और दर्शन शास्त्र के जनक कौन है? अरस्तु। इसीलिए मनोविज्ञान का जनक किसको कहते हैं? अरस्तु। अरस्तु का दूसरा नाम क्या है? अरिस्टोटल बोल देते हैं। और एस पी ए, ये याद रख लो, अरस्तु के गुरु कौन थे? प्लेटो थे। प्लेटो के कौन थे? सुकरात थे। और अरस्तु का शिष्य कौन था? सिकंदर था, जिसका सिकंदर द ग्रेट नाम सुनते हो ना, वो अरस्तु का शिष्य था, ठीक है। इस चीज को याद रखना। नेक्स्ट है, आधुनिक मनोविज्ञान का क्या अर्थ है? अब आजकल हम क्या करते हैं, व्यवहार का अध्ययन करते हैं। किसका? व्यवहार का। जितने भी ये आपके हैं ना, पावलव, स्किनर और ये थॉर्नडाइक, ये सब क्या है? व्यवहार का अध्ययन पे। वाटसन, वॉटसन क्या है? सॉरी, वॉटसन किस चीज़ का है? व्यवहार का। व्यवहारवाद का जनक किसको मानते हैं? वॉटसन को ही तो मानते हैं। वॉटसन ने किस चीज़ पे प्रयोग किया था? अपने बच्चे के ऊपर किया था। और एक क्वेश्चन बहुत आता है, साढ़े तीन साल के बच्चे पे किसने अध्ययन किया? वो किया था पेट पेस्टालॉजी ने। इस चीज़ को याद रखना थोड़ा, ठीक है। सबसे पहले जो मनोविज्ञान था वो आत्मा का था, फिर मन का आया, फिर चेतना का अध्ययन करने लगे, फिर आखिरी में व्यवहार का भी जो चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति कब से मानी जाती है? 1900 से मानी जाती है, ठीक है। और जो ये एक क्वेश्चन आता है कि इंडिया में मनोविज्ञान की स्टार्टिंग कब से हुई? तो इंडिया में हुई थी 1930 से, ठीक है। इंडिया में पहली लैब किसने खोली थी? एस सेन गुप्ता, एस सेन गुप्ता ने खोली थी 1916 में कोलकाता में। हर एक पॉइंट से जो बता रहा हूँ ना, क्वेश्चन बना हुआ है। कॉल कहाँ पे खुली थी? कोलकाता में। कब खुली थी? 1916। किसने खोली थी? एस एस सेन गुप्ता ने खोली। और इंडिया मनोविज्ञान की शुरुआत कब हुई? वो हुई 1930 में। हर एक पॉइंट से बनाया क्वेश्चन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अब ये मैंने कुछ ईवीएस के क्वेश्चन ले लिए। शुष्क बर्फ क्या होता है? शुष्क बर्फ ना आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है। डीडीटी क्या होता है? डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो एथिन। और इसका प्रयोग हमने कब से बंद कर दिया? उन्नीस सौ पचासी से बंद कर दिया, ठीक है, क्योंकि ये प्रदूषण बहुत करता था, बहुत सारी आपके ना जब पानी में घुल के बहुत सारा नुकसान कर देता था, ठीक है। और एक क्वेश्चन और बहुत आता है कि गिद्ध क्यों विलुप्त होते जा रहे हैं? डिक्नोफ्लेक्स, डिक्नोफ्लेक्स जो दर्द कम करते हैं ना, जो हमारे पशु होते हैं उनका दर्द कम करने के लिए हम डिक्नोफ्लेक्स का इंजेक्शन लगा देते थे। तो उससे क्या हुआ, जब वो मर जाते थे ना तो गिद्ध खाएगा उसे, गिद्ध खाएगा तो डिक्नोफ्लेक्स पेट में जाएगा उसके, तो उससे वो मर जाते थे। तो ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है कि गिद्ध क्यों मर रहे हैं और गिद्ध क्यों खत्म हो गए इतने ज़्यादा, ठीक है। तो ये बहुत पूछा गया है। इसमें से घर बनाने के लिए किस सामग्री का प्रयोग नहीं करते? स्कूटर का प्रयोग घर बनाने के लिए करोगे क्या? कभी नहीं कर सकते। सीमेंट, लोहा, पत्थर ये तो करते हो। ऊन किससे प्राप्त होती है? ऊन शेर से प्राप्त करते हो? नहीं। हाथी से नहीं। ऊन गाय, ऊन गाय से प्राप्त करते हो? नहीं। जब तीन गलत हो गए तो एक बच गया सही। याक क्या होती है? ये ना आप जब जैसे ऊंची ऊंची पहाड़ों पे जाओगे ना, पहाड़ों पे और बर्फ वाले एरिया में, जैसे लद्दाख में जाओ तो सामान ढोने के लिए किसका यूज करते हैं वो लोग? याक का करते हैं, ठीक है। अब देखो, पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते हुए एक छात्र ने कहा, मुझे और मेरी माँ दोनों को सांप खाना पसंद है। सांप कहाँ पे मिलते हैं? अपने इंडिया में कोई खाता है सांप? नहीं खाता। तो उड़ीसा, असम, अरुणाचल कहीं कोई सांप नहीं खाता। हांगकांग में सांप खाते हैं, ठीक है। अब देखो इंग्लिश के कुछ क्वेश्चन हैं। Pedagogy, pedagogical knowledge includes, pedagogy में क्या क्या इंक्लूड होता है? नॉलेज ऑफ कंटेंट और नॉलेज ऑफ मेथड, कैसे पढ़ाना है और क्या क्या पढ़ाना है, इस तरीके से। नेक्स्ट है असेसमेंट क्या होता है? असेसमेंट ना प्रोसेस है, प्रोडक्ट नहीं होता, प्रोडक्ट नहीं होता, प्रोसेस होता है पूरा। असेसमेंट कितने तरीके का होता है? फॉर्मेटिव और सम्मेटिव, दो तरीके का मानते हैं main. Assessment for learning, assessment of learning. Of learning को समेटिव कहते हैं, फॉर लर्निंग को फॉर्मेटिव कहते हैं। फॉर्मेटिव ऐसे है जैसे कि बीच बीच में क्लास में जब टीचर आपसे पूछता रहता है ना क्वेश्चंस, तो फॉर्मेटिव असेसमेंट कर रहा है कि बच्चे को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर नहीं आ रहा तो वो अपनी विधियों को चेंज करेगा। विधियों को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मैक्सिम्स ऑफ टीचिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following is not form, which of the following is not a formative assessment. Formative assessment इसमें से कौन सा नहीं है, ये पूछ रहा है। तो फॉर्मेटिव मैंने क्या बताया, आपके क्लास चल रही होगी तब होगा। Anecdotal record, portfolio, oral testing होता है। टर्म एंड में क्या होता है आपका? समेटिव होता है, समेटिव होता है, फॉर्मेटिव नहीं होता, ठीक है। अब देखो जितने भी ऑल रिकॉर्ड होते हैं वो आपके किस में रखे जाते हैं? पोर्टफोलियो में रखे जाते हैं। और अच्छे अच्छे रिकॉर्ड किस में रखे जाते हैं? एनेक्डोटल में। जितनी भी अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं ना वो हम एनेक्डोटल में रख लेते हैं, और पोर्टफोलियो में सारी बातें होती हैं बच्चे के बारे में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि a teacher ask the student to assist their classmates during the debate competition in the class, this method of assessment. तो क्या कर रहा है, बच्चे ना पीयर्स के साथ मिलके क्या कर रहे हैं, कंपटीशन कर रहे हैं। तो क्या होता है जब स्टूडेंट एक दूसरे के साथ मिलके कंपटीशन करते हैं ना, तो इसे कहते हैं पीयर असेसमेंट, ठीक है। Assessment in learning, in learning करके आता है तो वो होता है पीयर असेसमेंट। अब देखो इसको मिलाना है, असेसमेंट ऑफ लर्निंग क्या होता है, असेसमेंट ऑफ लर्निंग होता है एंड में, तो एंड में कहाँ दे रखा है, एंड they रहा है ना, तो ये हो जाएगा। फॉर लर्निंग क्या होता है, फॉर लर्निंग होता है ड्यूरिंग में, बताया था ना क्लास चल रही हो तब। असेसमेंट एज लर्निंग क्या होता है, सेल्फ, जब बच्चा खुद अपने आप का करता है ना तब होता है सेल्फ असेसमेंट एज लर्निंग। लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं इनमें, मैंने आपको एक और बार बता दे रहा हूँ कि अगर आपको फॉर लर्निंग आ जाए तो उसे फॉर्मेटिव कहते हैं, और ये ड्यूरिंग होता है, क्लास चलती रहती है तब। ऑफ लर्निंग क्या होता है, सम्मेटिव होता है, ये एंड में होता है। जैसे एंड में जो आपके पेपर होते हैं ना, जब आपका रिजल्ट निकलता है जिससे आपको आगे क्लास में प्रमोट किया जाता है, तो वो सम्मेटिव होता है। एज लर्निंग क्या होता है, इसे सेल्फ कहते हैं, खुद जब बच्चा अपने आप का असेसमेंट करता है। इन लर्निंग क्या होता है, बच्चे पीयर्स के साथ या अपने ग्रुप में सीखते हैं, पीयर्स के साथ असेसमेंट जब करते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ ये प्रैक्टिस सेट समाप्त हुआ। कुछ अलग करने की कोशिश की है, पसंद आ रहा हो तो बताना, इसे कंटिन्यू करेंगे। और जो एक 134 क्वेश्चन पूछा है वो बता देना, और प्लीज़ दोस्तों में शेयर कर दो, थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाएगा। क्योंकि देखो आप लोगों के लिए ना सब करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, बट फिर भी नहीं व्यूज़ थोड़े उतने ज़्यादा नहीं आ रहे जितने उम्मीद की जा रही है। तो एक और बार कोशिश करके देखते हैं, एक नई शुरुआत की है, तो प्लीज़ वीडियो को अपना सपोर्ट देना। आपका चैनल है, आपको कुछ पढ़ना हो अलग से तो वो बताना, कुछ समझ में ना आए हो तो कमेंट में पूछ लेना। बाकी अपना और अपनों का ध्यान रखना। जय हिंद, जय भारत।